जय हिंद साथियों, स्वागत करते हैं आप सभी का success world MCQ channel पर। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बिहार मद्य निषेध सिपाही की परीक्षा के लिए क्वेश्चन बैंक का प्रैक्टिस सेट नंबर 3 को लेकर आए हैं। और दोस्तों, जैसे कि मद्य निषेध सिपाही का जो एग्ज़ाम डेट है कंफर्म हो चुका है, 7 मई को आपका एग्ज़ाम लिया जाएगा। तो आप सभी परीक्षा से पहले क्वेश्चन बैंक के सभी प्रैक्टिस सेट को अच्छे से कवर कर लें, क्योंकि आपके एग्जाम में यहाँ से बहुत सारे प्रश्न डायरेक्ट पूछे जाएंगे। तो बिल्कुल भी सेशन को स्किप मत करना, जल्दी जल्दी से आप सभी लाइव में जुड़ जाइए। सभी को गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। तो आज के सेशन का पहला प्रश्न है, भारत में लौटते मानसून की ऋतु की अवधि क्या है? बिल्कुल आपके एग्जाम में पूछा जाने वाला प्रश्न है। चलिए आप सभी लाइव चैट में आंसर बताएंगे। और देखिए, प्रत्येक स्टूडेंट को आंसर बताना है ताकि आप सभी का प्रॉपर तरीके से रिवीजन हो सके। तो यहाँ पे क्या पूछा जा रहा है, भारत में लौटते मानसून की ऋतु की अवधि क्या है? तो याद रखिएगा ये अक्टूबर से नवंबर है। तो डी ऑप्शन जो ही बच्चे दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है। एक प्रश्न यहाँ से हमेशा पूछा जाता है कि भारत में जो सर्वाधिक वर्षा होती है किस मानसून से? तो याद रखिएगा दक्षिण पश्चिम मानसून से भारत में सर्वाधिक वर्षा होती है। और दूसरा प्रश्न बनता है कि तमिलनाडु में जो वर्षा होती है किस मानसून से? तो उत्तर पूर्वी मानसून से। दोनों प्रश्नों को आपको ध्यान रखना है। दूसरा प्रश्न है, 1917 में देश की पहली जूट मिल कहाँ स्थापित की गई थी? वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको आप सभी मार्क करके रखें, एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन। याद रखिएगा पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता में देश की पहली जूट मिल स्थापित की गई थी। कब स्थापित की गई थी? तो 1917 में। और जूट उत्पादन में जो सबसे अग्रणी राज्य है वो पश्चिम बंगाल है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तीसरा प्रश्न है, कर्नाटक में होने वाले ग्रीष्म ऋतु की वर्षा को क्या कहते हैं? चलिए फटाफट से आंसर बताएंगे। और देखिए ये जो प्रश्न है 27/2/2022 को पूछा गया था। 27 फरवरी 2022 को जो मध्य निषेध सिपाही का एग्जाम लिया गया था उसमें ये प्रश्न आया था। तो चलिए देखते हैं कितने बच्चे आंसर बता पाते हैं। कर्नाटक में होने वाली ग्रीष्म ऋतु की वर्षा को क्या कहते हैं?
तो याद रखिएगा चाय वर्षा कहा जाता है। बी ऑप्शन जो ही बच्चे दिए हैं बिल्कुल सही आंसर है। आगे देखिए, सविनय अवज्ञा आंदोलन कब और किस यात्रा से शुरू हुआ था? चलिए आप सभी चौथे प्रश्न के लिए आंसर बताएंगे। और दोस्तों इस क्लास के बाद अभी आपको रात 8:30 बजे की क्लास को भी अटेंड करना है। आज 8:30 बजे में आपका रिवीजन क्लास चलेगा। और देखिए एग्जाम के लिए आपका रिवीजन बहुत ही ज़रूरी है, इसलिए आप सभी रिवीजन जरूर किया करें। तो चलिए यहाँ पे आंसर बताएंगे क्या होगा। तो यहाँ पे जो ही बच्चे सी बता रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है। सविनय अवज्ञा आंदोलन जो है 1930 में दांडी यात्रा से शुरू हुआ था। तो जो ही बच्चे सी दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है। आगे देखिए, लेनिन का उत्तराधिकारी कौन था? चलिए आप सभी 5 के लिए आंसर बताएंगे, लेनिन का उत्तराधिकारी कौन था? तो यहाँ पे जो ही बच्चे सी बता रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है। स्टालिन जो है ये लेनिन का उत्तराधिकारी था, याद रखिएगा। आपको याद होगा 1917 बोल्शेविक क्रांति, तो पूछा जाता है 1917 का जो बोल्शेविक क्रांति था इसका नेतृत्व किसने किया था? आप लोग थोड़ा सा कमेंट करके बताएंगे, देखते कितने बच्चे आंसर कर पाते हैं। लेनिन की मृत्यु कब हुई थी पूछा जाता है। 1924 में लेनिन की मृत्यु होती है। आगे देखिए, निम्न में से किस श्रेणी में भारत आता है? चलिए फटाफट से आंसर बताएंगे, बिल्कुल एक नंबर का प्रश्न है। निम्न में से किस श्रेणी में भारत आता है? तो देखिए यहाँ पे छठे प्रश्न का आंसर जो भी बच्चे सी बता रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है। विकासशील देशों की श्रेणी में अपना भारत आता है, ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, विश्व की सर्वाधिक औसत वर्षा होती है। ये प्रश्न CSBC द्वारा काफ़ी बार पूछा जा चुका है, तो काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट प्रश्न है, ध्यान रखेंगे। चलिए आंसर कीजिए, विश्व की सर्वाधिक वर्षा होती है। तो याद रखिएगा विश्व की सर्वाधिक औसत वर्षा जो है ये मौसिनराम में होती है। मौसिनराम कहाँ पड़ता है? तो ये मेघालय में। यहाँ पे लिख देते हैं मौसिनराम मेघालय में स्थित है। आगे देखिए, भारतीय संविधान की उद्देशिका में 42वें संविधान संशोधन द्वारा निम्न में से कौन सा शब्द नहीं जोड़ा गया? बिल्कुल एक नंबर का प्रश्न है, फटाफट से आप सभी आंसर बताएंगे। और देखिए आपके जितने भी प्रश्न सही हो रहे हैं आप लोग कॉपी में लिख कर रखिए, फिर सेशन के लास्ट में आपको अपना अपना स्कोर कमेंट करके हमें ज़रूर बताना है। मैं सभी के स्कोर को चेक करूंगा।
तो यहाँ पे सबसे पहले आपको ध्यान रखना है 42वां संविधान संशोधन कब होता है, तो 1976 में होता है। और इसके तहत उद्देशिका यानी कि प्रस्तावना में 3 शब्दों को जोड़ा गया था, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता शब्दों को जोड़ा गया था। तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा डी ऑप्शन, गणराज्य शब्द को नहीं जोड़ा गया था। और देखिए दोस्तों, ये जो 42वां संविधान संशोधन है इसे लघु संविधान भी माना जाता है, तो इसे भी आप सभी ध्यान रखेंगे। लघु संविधान किसे माना जाता है, तो 42वां संशोधन को। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक जीवाणु जनित रोग नहीं है? चलिए आप सभी 9 के लिए आंसर बताएंगे, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है। निम्नलिखित में से कौन सा एक जीवाणु जनित रोग नहीं है? तो बिल्कुल सही आंसर दिए हैं इन्फ्लुएंजा। याद रखिएगा, इन्फ्लुएंजा जो है ये जीवाणु जनित रोग नहीं है, ये वायरस से होने वाला रोग है। एग्जाम में पूछा जाता है चेचक के बारे में, तो चेचक जो है ये वायरस के कारण होता है। कौन सा वायरस? तो यहाँ पे लिख देते हैं वेरियोला वायरस। तो इसे जरूर ध्यान रखेंगे, वेरियोला वायरस के कारण चेचक होता है। तपेदिक, हैजा, क्षय रोग जिसको बोला जाता है, कुष्ठ रोग, डिप्थीरिया, टाइफाइड, ये सभी जो है किसके कारण होता है? तो जीवाणु के कारण होता है। मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष की गई थी, किस संशोधन से? चलिए 10 के लिए आंसर बताएंगे। और देखिए, अगर आपको किसी भी प्रश्न में थोड़ा भी डाउट होता है तो आप लोग तुरंत कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष किया गया था 61वें संशोधन से। और ये संशोधन कब हुआ था? तो 1989 में हुआ था। तो इसे भी आप जरूर ध्यान रखें। स्वच्छ भारत मिशन के तहत खुले में शौच मुक्त घोषित करने वाला प्रथम राज्य कौन सा है? चलिए 11 के लिए फटाफट से आंसर बताइए। तो देखिए यहाँ पे सही जवाब क्या हो जाएगा, ये सिक्किम है। याद रखिएगा, स्वच्छ भारत मिशन के तहत खुले में शौच मुक्त जो है घोषित होने वाला प्रथम राज्य सिक्किम था, याद रखिएगा। देखिए राजस्थान की बात करें तो आपको याद होगा राजस्थान से ही पंचायती राज का शुभारंभ हुआ था, राजस्थान के नागौर जिला से। कब हुआ था? तो 2 अक्टूबर 1959 को, ध्यान रखना है।
सुप्रसिद्ध फिल्म गांधी का निर्देशन किसने किया था? चलिए 12 के लिए आंसर बताएंगे। और देखिए ये जो प्रश्न आप लोग स्क्रीन पर देख रहे हैं ये प्रश्न 16 अक्टूबर को पूछा गया था 2022 को। 16 अक्टूबर 2022 को जो मध्य निषेध सिपाही का एग्जाम लिया गया था, फर्स्ट सिटिंग में ये प्रश्न आया था, तो इसे ध्यान रखेंगे। सुप्रसिद्ध फिल्म गांधी का निर्देशन जो है रिचर्ड एटनबरो ने किया था। तो सही जवाब है सी ऑप्शन, रिचर्ड एटनबरो। आगे देखिए, निम्न में कौन अर्धचालक है? चलिए आप सभी 13 के लिए आंसर बताएंगे। निम्न में कौन अर्धचालक है? और दोस्तों जिसने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है फटाफट से आप सभी सेशन को लाइक करें। तो बिल्कुल सही आंसर दिए हैं सिलिकॉन। सिलिकॉन एक प्रकार का अर्धचालक है। ऑप्शन में आपको जर्मेनियम भी मिल सकता है, तो ये भी अर्धचालक है, ध्यान रखेंगे सिलिकॉन, जर्मेनियम। और अर्धचालक का जो प्रतिरोध होता है ताप बढ़ने पर क्या होता है ये पूछा जाता है, तो याद रखिएगा घटता है। अर्धचालक का प्रतिरोध जो है ताप बढ़ने पर क्या होता है? घटता है। निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे बड़ा मैंग्रोव वन है? बिल्कुल आपको सोच समझकर आंसर करना है, मैक्सिमम से मैक्सिमम स्कोर करना है। चलिए आंसर बताएंगे, कौन जो है विश्व का सबसे बड़ा मैंग्रोव वन है? तो बहुत ही सिंपल प्रश्न है, सुंदरवन रिजर्व ये जो है विश्व का सबसे बड़ा मैंग्रोव वन है। वे लोग जो मक्के को मुख्य अनाज में लेते हैं तो उन्हें किस प्रकार का रोग हो जाता है? चलिए फटाफट से आंसर कीजिए। वे लोग जो मक्के को मुख्य अनाज में लेते हैं उन्हें कौन सी समस्या होती है? तो याद रखिएगा बेरी बेरी, सी ऑप्शन आपका सही जवाब है। जो लोग मक्के को मुख्य अनाज में लेते हैं उन्हें बेरी बेरी रोग होता है। और बेरी बेरी रोग जो है किस विटामिन की कमी के कारण होता है? तो विटामिन B1 की कमी से होता है, जिसका रासायनिक नाम होता है थायमिन। एक पूछा जाता है पेलाग्रा, जो कि ए ऑप्शन में दिया हुआ है, ये किस विटामिन की कमी के कारण होता है? तो विटामिन B3 की कमी के कारण होता है। रतौंधी जो है ये होता है विटामिन ए के कारण। आगे देखिए, निम्नलिखित में से किस ग्रह का कोई चंद्रमा नहीं है?
चलिए फटाफट से आंसर बताएंगे। यानी कि आपसे पूछ रहा है कौन ऐसा ग्रह है सौरमंडल में जिसके पास कोई उपग्रह नहीं है। तो याद कीजिए हमने आपको बताया था सौरमंडल में दो ऐसे ग्रह हैं जिनके पास एक भी उपग्रह नहीं है। कौन कौन से हैं? तो बुध और शुक्र। तो देखिए ऑप्शन में शुक्र ग्रह दिया हुआ है। शुक्र ग्रह सौरमंडल का सबसे गर्म ग्रह है और शुक्र ग्रह जो है ये पृथ्वी से सबसे नज़दीक का ग्रह है। बृहस्पति ग्रह सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है। और एक पूछा था ज्ञानीमीड, यहाँ पे लिख देते हैं ज्ञानीमीड, ये सौरमंडल का सबसे बड़ा उपग्रह है जो कि बृहस्पति का ही ग्रह है। अत्यधिक कम तापमान के सिद्धांत का अध्ययन क्या कहलाता है? चलिए 17 के लिए आंसर बताएंगे। अत्यधिक कम तापमान के सिद्धांत का अध्ययन करना क्या कहलाता है? तो याद रखिएगा ये कहलाता है क्रायोजेनिक्स। ए ऑप्शन में दिया हुआ है क्रायोजेनिक्स। प्रत्येक वर्ष 29 जून को खाली स्थान की जयंती के उपलक्ष्य में भारत का सांख्यिकी दिवस मनाया जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, फटाफट से आंसर कीजिए। प्रत्येक वर्ष 29 जून को किसकी जयंती के उपलक्ष्य में भारत का सांख्यिकी दिवस मनाया जाता है? तो याद रखिएगा पीसी महालनोबिस की जयंती के उपलक्ष्य में। तो डी ऑप्शन जो ही बच्चे दिए हैं बिल्कुल सही आंसर है। आगे देखिए, क्लोरोक्विन यौगिक का उपयोग किस रोग के उपचार में करते हैं? चलिए आप सभी 19 के लिए आंसर बताएंगे। और दोस्तों क्वेश्चन बैंक का दो प्रैक्टिस सेट पहले हो चुका है, अगर आपने दोनों वीडियो को नहीं देखा है तो ज़रूर जाके देख लीजिए, एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट रहेगा। दोनों वीडियो आपको एक ही प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। क्वेश्चन बैंक के नाम से प्लेलिस्ट बना हुआ है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ज़रूर जाके देखिए। तो यहाँ पे 19 का आंसर क्या हो जाएगा? क्लोरोक्विन यौगिक का उपयोग जो है मलेरिया औषधि के रूप में उपयोग किया जाता है। तो यहाँ पे सही जवाब है डी ऑप्शन, याद रखिएगा। और देखिए मलेरिया किसके कारण होता है? तो मलेरिया जो है ये प्रोटोजोआ के कारण होता है। कौन सा प्रोटोजोआ है? तो प्लाज्मोडियम नाम का प्रोटोजोआ है जिसके कारण मलेरिया होता है, याद रखेंगे। कोलंबस ने किस बंदरगाह से अपनी महान यात्रा के लिए प्रस्थान किया था? चलिए 20 के लिए फटाफट से आंसर बताएंगे।
तो यहाँ पे सही जवाब क्या हो जाएगा? पालोस बंदरगाह। ए ऑप्शन जो ही बच्चे दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है। और देखिए क्रिस्टोफर कोलंबस जो है ये इटली का रहने वाला था और कोलंबस को नई दुनिया का खोजकर्ता भी कहा जाता है। आगे देखिए, निम्नलिखित में से ईश्वर का सही पर्यायवाची शब्द है। चलिए किसके लिए फटाफट से आंसर कीजिए, ईश्वर का सही पर्यायवाची शब्द क्या है? तो यहाँ पे जो ही बच्चे ये बता रहे बिल्कुल सही जवाब है, नियंत्रा और सृजनहार। ये क्या है? ईश्वर का पर्यायवाची है, याद रखिएगा। निम्नांकित में से कौन सा प्रोटोकॉल ईमेल सेवाओं के लिए उपयोग किया जाता है? चलिए आंसर बताएंगे। बेसिक लेवल का प्रश्न है और एग्जाम में पूछा जाता है और ये प्रश्न एग्जाम में पूछा भी गया है। तो देखिए ईमेल सेवाओं के लिए SMTP का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन में दिया गया है। इसका फुल फॉर्म होता है simple mail transfer protocol. Gandhi ji ने 1917 में चंपारण सत्याग्रह क्यों संचालित किया? चलिए 23 के लिए फटाफट से आंसर बताएंगे। और देखिए आप सभी डेली क्लास को अटेंड करें। क्लास का टाइमिंग है डेली रात 8 बजे से। तो यहाँ पे सही जवाब होगा बी ऑप्शन। देखिए गांधी जी ने 1917 में चंपारण सत्याग्रह दमनकारी नील बगान व्यवस्था के खिलाफ ये संचालित किया था। चंपारण सत्याग्रह याद रखेंगे। और चंपारण सत्याग्रह जो है ये महात्मा गांधी का भारत में पहला सत्याग्रह था। गांधी जी ने दांडी मार्च कहाँ से आरंभ किया था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको मार्क करके रखिए। बिल्कुल इसी तरह के प्रश्न आपके एग्जाम में भी पूछे जाएंगे। तो देखिए गांधी जी ने दांडी मार्च जो शुरू किया था 1930 में, और कहाँ से आरंभ किया था? तो अभी हमने आपको बताया ये किया था साबरमती आश्रम से। तो देखिए बी ऑप्शन में दिया हुआ है साबरमती आश्रम से। सुदीरमन कप किस खेल से संबंधित है? चलिए आंसर बताएंगे, सुदीरमन कप किस खेल से संबंधित है? तो दोस्तों यहाँ पे सही जवाब है बैडमिंटन, याद रखिएगा। सुदीरमन कप जो है बैडमिंटन खेल से संबंधित है। एक व्यास सममित पुष्प का उदाहरण है।
तो याद कर लीजिए, एक व्यास सममित पुष्प का उदाहरण है मटर, ध्यान रखेंगे। पाताल शब्द का उचित विलोम क्या है? तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा? पाताल शब्द का विलोम होता है आकाश। तो बी ऑप्शन जो ही बच्चे दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है आकाश। आगे देखिए मैथ्स के प्रश्न है, रितु की सैलरी नीतू की सैलरी से 50% अधिक है। नीतू की सैलरी रितु की सैलरी से कितना प्रतिशत कम है, आपको बताना है। बहुत ही सिंपल प्रश्न है, चलिए आंसर कीजिए। तो देखिए यहाँ पे मान लेते हैं नीतू की सैलरी 100 रुपया है, ठीक है। हमने मान लिया कि नीतू की सैलरी क्या है, 100 रुपया है। तो रितु की सैलरी क्या हो जाएगा, 100 गुने कितना अधिक है, 50% अधिक है, यानी 150/100। प्रश्न को फिर से पढ़ते हैं, रितु की सैलरी नीतू की सैलरी से 50% अधिक है। तुलना यहाँ पे नीतू से की जा रही है, तो हमने नीतू की सैलरी को माना 100 रुपया, तो रितु की सैलरी क्या हो जाएगा, नीतू से 50% अधिक, यानी 100 से 50% अधिक का मतलब है 100 गुने 150 बटे 100। अब यहाँ से 2 जीरो कैंसिल हो गया, तो यहाँ से आपका आ गया 150। अब देखिए यहाँ पे निकालते हैं, तो यहाँ पे हमने क्या माना था, नीतू, यहाँ पे एन लिख देते हैं। नीतू की सैलरी हमने माना था 100 रुपया, तो रितु की सैलरी कितना अभी हमने निकाला था, 150। अब यहाँ पे देख सकते हैं क्या पूछा है कि नीतू की जो सैलरी है रितु की सैलरी से कितना प्रतिशत कम है। तो सबसे पहले देखते हैं संख्या में कितना कम है। तो रितु की सैलरी 150 है, नीतू की सैलरी 100 है, तो 50 कम है। यहाँ पे लिख देते हैं 50 कम है। अब ये 50 कम किससे है, रितु से या नीतू से? तो रितु से 50 कम है, तो रितु को नीचे लिखेंगे यानी 150 को, और मल्टीप्लाई 100 से कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। 0 से 0 काटेंगे, 5 से 3 बार में 15 और 5 से 10, यानी 100/3। 100/3 का मतलब होता है 33.1/3%। देखिए यहाँ पे ऑप्शन में है, देखिए हिंदी में लिखा गया है 33.1/3, सही कर लेंगे इसको, आपका आंसर होगा 33.1/3% क्या है, कम है। आगे देखिए, जड़त्व के नियम को यह भी कहा जाता है। चलिए 29 के लिए फटाफट से आंसर कीजिए, और पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा। टेलीग्राम का लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है।
तो हमने आपको पहले भी बताया था जड़त्व के नियम को न्यूटन के गति का पहला नियम भी कहा जाता है। तो यहाँ पे जो ही बच्चे ए बता रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है। मानस टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? ये प्रश्न काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है, इसको आप लोग मार्क कर लीजिए, वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न रहेगा। तो मानस टाइगर रिजर्व जो है ये असम राज्य में स्थित है। असम में एक और है काजीरंगा, जो कि एक सींग वाले गेंडे के लिए बहुत ही प्रसिद्ध है, ध्यान रखेंगे काजीरंगा है। सूक्ष्म जीवीय रोग का उदाहरण जिसका स्थानांतरण लैंगिक संपर्क से होता है, कौन सा रोग है? तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा बी ऑप्शन। देखिए सूक्ष्म जीवीय रोग जो है ये क्या है? सिफिलिस है, जिसका स्थानांतरण जो है लैंगिक संपर्क से होता है। सर्वप्रथम भूगोल शब्द का प्रयोग किसके द्वारा किया गया था? बहुत ही सिंपल प्रश्न है। चलिए 32 के लिए आंसर कीजिए फटाफट से, और जिसने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है प्लीज़ आप सभी सेशन को भी लाइक करें। तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा इरेटोस्थनीज ने। याद रखिएगा इरेटोस्थनीज ने सबसे पहले भूगोल शब्द का प्रयोग किया था। भारत में बिहार का जिसके उत्पादन में विशिष्टीकरण है वह है, यानी बिहार में किसका सर्वाधिक उत्पादन होता है इन चारों ऑप्शन में से। तो बहुत ही सिंपल प्रश्न एग्जाम में पूछा गया था, आप सभी जानते हैं लीची का होता है। और बिहार में शोक किस नदी को कहा जाता है? तो कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है। 1857 की क्रांति के समय निम्नांकित में से कौन भारत के गवर्नर जनरल थे? बिल्कुल एग्जाम में छपने वाला प्रश्न है, फटाफट से आंसर कीजिए। यहाँ से आपको ये भी ध्यान रखना है कि 1857 की जो क्रांति है ये किस तिथि से आरंभ होती है? तो 10 मई से। कहाँ से? तो उत्तर प्रदेश के मेरठ से। और उस समय भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? तो याद रखिएगा लॉर्ड कैनिंग थे। तो यहाँ पे जो ही बच्चे बी बता रहे बिल्कुल सही जवाब है लॉर्ड कैनिंग। लॉर्ड मेयो के शासनकाल में ही 1872 में भारत की पहली जनगणना होती है और लॉर्ड रिपन के शासनकाल में 1881 में नियमित जनगणना, जिसे दशकीय जनगणना भी कहा जाता है। लॉर्ड डलहौजी को भारत में रेलवे का जनक माना जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा साख का औपचारिक स्रोत है?
चलिए आंसर बताएंगे, साख का औपचारिक स्रोत क्या है? तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा सहकारी समितियाँ। देखिए सहकारी समितियाँ जो है ये साख का औपचारिक स्रोत है। निम्न में से कौन सा वर्ण कोहरे से न्यूनतम प्रकीर्णित होता है? चलिए 36 के लिए आंसर कीजिए। तो कौन सा रंग होगा? ये लाल रंग। लाल रंग जो है कोहरे से न्यूनतम प्रकीर्णित होता है, ध्यान रखेंगे। आगे देखिए 50 माइल्स खाली स्थान अ लॉन्ग डिस्टेंस। चलिए आंसर बताएंगे। ये प्रश्न भी 16 अक्टूबर 2022 को मध्य निषेध सिपाही में पूछा गया था। तो आप देख सकते हैं इंग्लिश ग्रामर से कितना इजी प्रश्न पूछा जाता है। फिल इन the blank का प्रश्न है। तो यहाँ पे देखिए एक वर्ड है 50 माइल्स। तो आप लोगों ने रूल पढ़ा होगा, 50 माइल्स जो है ये एक यूनिट को दर्शाता है, अतः यहाँ पे सेंटेंस जो होगा वो सिंगुलर वर्ब is लगेगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा खाली स्थान में इज, देखिए बी ऑप्शन में दिया हुआ है। निम्नलिखित में से किस उपकरण का उपयोग तरल, यहाँ पे तरल होगा, तरल पदार्थ के विशिष्ट गुरुत्व को मापने के लिए किया जाता है? तो याद कर लीजिए यहाँ पे सही जवाब होगा हाइड्रोमीटर। हाइड्रोमीटर वह उपकरण है जिसका उपयोग तरल पदार्थ के विशिष्ट गुरुत्व को मापने के लिए किया जाता है। बैरोमीटर का उपयोग कहाँ होता है? तो वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए बैरोमीटर का प्रयोग किया जाता है। बात करें विस्कोमीटर, तो विस्कोमीटर द्वारा तरल की श्यानता मापी जाती है। आगे देखिए कंप्लीट the following sentence. देखिए ये भी फिल इन the blank का प्रश्न है। यहाँ पे देखिए सेंटेंस है पैसेंजर खाली स्थान to smoke in the train. चलिए यहाँ पे आंसर बताएंगे, वाज not allowed होगा, हैड not होगा, will not होगा या फिर are not होगा। तो देखिए इस प्रश्न को आप लोग डायरेक्ट याद कर लीजिए। यहाँ पे क्या होगा, देखिए पैसेंजर्स, तो पैसेंजर्स are not allowed होगा। यहाँ पे डी ऑप्शन में दिया हुआ है passenger are not allowed to smoke in the train. आखिरी प्रश्न है, समस्थानिकों के रासायनिक गुण समान होते हैं क्योंकि उनके। सभी ऑप्शन को ध्यानपूर्वक पढ़िए। तो देखिए दोस्तों, समस्थानिकों के रासायनिक गुण समान होते हैं क्योंकि उनके परमाणु क्रमांक क्या होते हैं, समान होते हैं। तो सही जवाब है ए ऑप्शन। और समभारिक में क्या होते हैं, तो समभारिकों की परमाणु संख्या भिन्न भिन्न होती है लेकिन द्रव्यमान संख्या जो है समान होती है। तो इस बात को जरूर ध्यान रखेंगे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आपको सेशन पसंद आया हो तो सभी लोग सेशन को लाइक करें और सेशन को अधिक से अधिक दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें।